गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, हाउ आर यू? आप सभी लोग कैसे हो? हम समझ रहे हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं NERNST EQUATIONS FOR THE ELECTRODE। इससे पहले वाली वीडियो जो हमारी 8 थी, क्या है, electrochemistry 8 थी, उसमें आपने समझा था NERNST EQUATION FOR A CELL, एक सेल के लिए समझा था। तो इक्वेशन क्या था इसको हम समझा दे रहे हैं, और अगर आपने नहीं देखा है तो उसका जो है लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उसको आप देख लें। देखिए यही था, E cell is equal to E standard cell minus क्या रहेगा आपका 0.0591 upon N into log, यहाँ पर रहेगा प्रोडक्ट अपान क्या है रिएक्टेंट, इनकी पावर एन। तो ये हमारा था E cell is equal to E standard cell minus 0.0591 N into log product की पावर एन इंटू रिएक्टेंट की पावर एन। इस रिएक्शन से, इस इक्वेशन से हम फाइंड करते थे किसी सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। क्या, किसी सेल का electrode potential at any temperature, क्या एट एनी टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर पर या चाहे जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो, एट एनी CONCENTRATION, किसी भी CONCENTRATION पर हम फाइंड करते थे। ये हमारा था क्या है NERNST EQUATIONS FOR CELL। ये क्या था हमारा NERNST EQUATION FOR CELL। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NERNST EQUATION FOR ELECTRODE। Electrode के लिए क्या NERNST EQUATION लिखा जाता है, क्या इस पर कोई न्यूमेरिकल आता है, कैसे है, सब कुछ हम समझाएंगे, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल्स आते हैं। हम इस पर एक क्वेश्चंस भी आपको बताएंगे, तो और अदर क्वेश्चंस आप इसको सर्च करके करेंगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप क्या करेंगे, कमेंट करेंगे, तो हम आपके हर कमेंट का जवाब देंगे। पहले तो आप समझिए है क्या NERNST EQUATION FOR ELECTRODE। देखिए अगर हमारे पास दो इलेक्ट्रोड है, क्या है, दो इलेक्ट्रोड है, दोनों जोड़ दिए गए हैं, समझो ऐसे दो इलेक्ट्रोड है और दोनों को जोड़ के एक सेल बना दिया गया है, ये हमारा सेल हो गया। लेकिन अगर हमारे पास केवल एक ही इलेक्ट्रोड है, क्या है, एक ही इलेक्ट्रोड है, तो इस इलेक्ट्रोड से कितना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जनरेट होगा, कितना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जनरेट होगा, उसी को हम कहते हैं, अ, आपका electrode NERNST EQUATION FOR ELECTRODE। यानी किसी इलेक्ट्रोड के लिए, यानी कि सिंगल एक इलेक्ट्रोड है, इसी के लिए हमको क्या करना है, NERNST EQUATION लिखना है और इसके न्यूमेरिकल्स को कैसे सॉल्व करना है। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और समझिए इसको क्या कुछ है NERNST EQUATION FOR ELECTRODE। अब समझिए ये हमारे पास क्या है NERNST EQUATION FOR ELECTRODE। यहाँ पर लिखा है NERNST EQUATION show that, NERNST EQUATION show करता है फॉर द ELECTRODE REACTION। जैसे आप सेल रिएक्शन लिखते थे, क्या सेल रिएक्शन लिखते थे, उसी तरह आप लिखेंगे इलेक्ट्रोड रिएक्शन। क्या लिखेंगे, इलेक्ट्रोड रिएक्शंस। इलेक्ट्रोड रिएक्शन देखिए एम एन प्लस एक्वस और उसके बाद यहाँ पर नंबर ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, यानी कि जो भी इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या करता है, एक्सेप्ट करता है और सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है। ये देखिए आपका एक रेडॉक्स रिएक्शन है, क्या है ये आपका रेडॉक्स रिएक्शन है।
ठीक, ये आपका रेडॉक्स रिएक्शन है और यहाँ पर ये रिडक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, पॉजिटिव से क्या हो रहा है? बैलेंसी क्या हो रही है इसकी घट रही है। यहाँ पर क्या है? प्लस वन है, यहाँ पर मान लो जीरो है। तो इसके बाद इसका हम क्या लिखेंगे? NERNST equation. Then the NERNST equation, इसके लिए हम NERNST इक्वेशन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? ई इलेक्ट्रोड, क्या? E electrode is equal to E standard electrode, यानी जो इलेक्ट्रोड हम लिए हैं उसका स्टैंडर्ड पोटेंशियल क्या होगा, क्या उसका स्टैंडर्ड पोटेंशियल क्या होगा। यहाँ पर हम किसी भी टेम्परेचर पर निकाल रहे हैं, ध्यान से समझिए। जैसे हमारे पास क्या है, एक बीकर है, उसमें हमने क्या रख लिया है, कॉपर की राड, और उसमें हमने रख लिया है कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन। ध्यान से समझिए क्या है, सी यू एस ओ फोर का सॉल्यूशन। अब ये हमारा बन गया क्या, एक इलेक्ट्रोड बन गया। इसका टेम्परेचर कुछ भी हम रख दें, इसका प्रेशर हम कुछ भी रख दें, और इसका CONCENTRATION हम कुछ भी रख दें, CONCENTRATION चेंज कर दें, तब हमको क्या निकालना है, ई। क्या निकालना है, ई। ये होता है हमारा ई। और ई स्टैंडर्ड में, में क्या अंतर है ई में, ये भी हम आपको बता दे रहे हैं, ध्यान से समझो। यही चीज़ रहेगा, लेकिन यहाँ पर सब कुछ क्या रहेगा, स्टैंडर्डाइज रहेगा। जैसे प्रेशर क्या रहेगा, वन ए टी एम रहेगा। क्या रहेगा, वन ए टी एम रहेगा। टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, 25 डिग्री सेल्सियस या 298 केल्विन, जो भी कुछ भी है कांस्टेंट रहेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या रहेगा, CONCENTRATION क्या रहेगा, CONCENTRATION 1 मोलर कांस्टेंट रहेगा। तो ये होता है ई स्टैंडर्ड। क्या ई स्टैंडर्ड, ये हमारा क्या है, ई स्टैंडर्ड फॉर इलेक्ट्रोड है। और अगर ये सब क्या है, कांस्टेंट ना हो के CONCENTRATION चेंज रहे, 1 मोलर न रहे, टेम्परेचर चेंज रहे, प्रेशर चेंज रहे, तो हमारा होता है ई। तो हम ई निकालना है तो किसी सेल के, किसी इलेक्ट्रोड का, तो ई स्टैंडर्ड हमको क्या होना चाहिए, मालूम होना चाहिए। उसके बाद R T N F, L N M N N plus. तो यहाँ ध्यान से समझिए इसको हम कैसे लिखे हैं। ये देखिए, ये हम इसको हमको डेराइव नहीं करना है, ये हमको डेराइव करके मिला है, ठीक। इसका डेरिवेशन नहीं करना है। इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, E equal to E standard minus R T N F L N M upon M N plus. ध्यान से समझिए, इसको कहाँ से पाएंगे, ये हमको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से मिलेगा। कहाँ से मिलेगा, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से मिलेगा। और यहाँ पर आर क्या है, आर हमारा गैस कांस्टेंट है। क्या है, आर हमारा, वेयर आर क्या है, आर हमारा क्या है, गैस कांस्टेंट है। टी क्या है, टेम्परेचर है। क्या है, टेम्परेचर है, ध्यान से समझिए। और एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर है। क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर है। एफ क्या है, फैराडे कांस्टेंट है। क्या है, फैराडे कांस्टेंट है।
और एम क्या है, एम Concentration ऑफ प्रोडक्ट क्या है, concentration of product. M N plus क्या है, Concentration ऑफ रिएक्टेंट, यानी Concentration ऑफ रिएक्टेंट, इसका Concentration लिखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, अगर इन सारी वैल्यू को एक बार हम इस पे पुट कर देंगे तो इसको हम क्या करेंगे, इक्वेशन को चेंज कर देंगे, इस इक्वेशन को चेंज कर देंगे और सारी वैल्यू को पुट करेंगे और एक स्टैंडर्ड इक्वेशन बनाएंगे जिसका हम न्यूमेरिकल में यूज करेंगे। ध्यान से समझिए। अब हम क्या करेंगे, इनकी कुछ वैल्यू को पुट करेंगे। जैसे आर हमारा क्या है, गैस कांस्टेंट है, क्या है, गैस कांस्टेंट। गैस कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, 8.314 joule kelvin inverse mole inverse. क्या है, R is equal to eight point क्या है, 8.314 joule kelvin inverse mole inverse. और फैराडे कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, 96,500 कूलाम। टी टेम्परेचर हम रखेंगे 298 केल्विन, क्या 298 केल्विन। और इसको क्या करेंगे हम सॉल्व करेंगे। और देखिए अगर हमारे पास जो Concentration है, क्या है Concentration, यहाँ पर सॉलिड लिखा हुआ है या लिक्विड लिखा हुआ है तो वो Concentration हमेशा 1 हो जाता है। क्या हो जाता है, 1 हो जाता है। पहले हम एल एन लॉग को क्या करेंगे, एल ओ जी में कन्वर्ट करेंगे। किसमें, एल ओ जी में कन्वर्ट करेंगे। तो ये हमारा इक्वेशन चेंज हो जाएगा। क्या चेंज हो जाएगा, ध्यान से समझो। ये हो जाएगा E is equal to E standard minus two point three zero three upon यहाँ पर रहेगा R T N F, N F L O G, यहाँ पर आ जाएगा 1, यहाँ पर रहेगा एम एन प्लस। अब बताओ आपके दिमाग में होगा कि एल एन और एल ओ जी में क्या डिफरेंस है। तो एल एन जो होता है वो नेचुरल लॉग होता है, एल ओ जी क्या होता है, लॉग बेस 10 होता है। क्या होता है, लॉग बेस 10। एल एन कब आता है, जब कोई फार्मूला डिराइव करते हैं तो अपने आप जो लॉग आ जाता है वो होता है एल एन, वो होता है नेचुरल लॉग। उसको हम एल ओ जी में कन्वर्ट करते हैं लॉग बेस 10 में। इसलिए कन्वर्ट करते हैं कि इसका कोई लॉग टेबल नहीं होता है। लॉग टेबल जो होता है लॉग बेस 10 का होता है। किसका होता है, लॉग बेस 10 का होता है। तभी हम कोई क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे जब कोई हमारा नेचुरल लॉग क्या हो जाएगा, लॉग बेस 10 में हो जाएगा। नेचुरल लॉग को लॉग बेस 10 में कन्वर्ट करते हैं, 2.303 का क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब हम आर की वैल्यू, गैस कांस्टेंट की वैल्यू और फैराडे कांस्टेंट और टेम्परेचर को क्या करेंगे, हम यहाँ पर पुट करेंगे। पुट करने के बाद हम क्या करेंगे, इक्वेशन को फाइंड करेंगे। E is equal to क्या, E is equal to E standard, E is equal to E standard minus two point three zero three इंटू आर की वैल्यू 8.314 और उसके साथ साथ टेम्परेचर क्या है 298 केल्विन, टेम्परेचर को केल्विन में रखेंगे। और एन, एन हमारा क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, यहाँ रहेगा एन। एफ क्या रहेगा, फैराडे कांस्टेंट 96,500 कूलाम, और यहाँ रहेगा log one upon M N plus. तो अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो लास्ट में जो हमको इक्वेशन मिलेगा वो क्या मिलेगा, वो हमें मिलेगा E is equal to, E is equal to E standard minus आपका क्या मिला zero point zero five nine one upon N into log one upon M N plus. तो ये हमारा क्या आया, फाइनल इक्वेशन आया। इस इक्वेशन का यूज करके हम किसी इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल फाइंड कर सकते हैं। क्या, किसी इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल फाइंड कर सकते हैं। उसका जो, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हम क्या इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से लेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हमको पता चल जाए, और जो हमने टेम्परेचर 298 केल्विन रखा है, टेम्परेचर को हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन अभी जो इंटर लेवल में जो न्यूमेरिकल आते हैं वो 298 केल्विन कांस्टेंट पर आते हैं, ठीक। तो लॉग आपका है one upon M N plus, यहाँ पर इसका CONCENTRATION रखेंगे, ये हमेशा ऊपर 1 रहेगा, और न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में आपका CONCENTRATION किसका रहेगा, यहाँ पर रिएक्टेंट का CONCENTRATION रहेगा, यहाँ पर जो भी आयन रहेगा उसका CONCENTRATION रहेगा। यानी कि जो हमने क्या लिया है, सॉल्यूशन लिया है, साल्ट सॉल्यूशन, उसका जो भी CONCENTRATION रहेगा वही हमको लेना पड़ेगा। तो ये तो हमारा था डेरिवेशंस और अंडरस्टैंडिंग्स की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे फाइंड करेंगे किसी भी टेम्परेचर पर, क्योंकि जो हमको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में दिया रहता है वो ई स्टैंडर्ड सेल रहता है। क्या रहता है, ई स्टैंडर्ड। लेकिन कभी-कभी हमको ई की ज़रूरत पड़ती है। क्या पड़ती है, ई की ज़रूरत पड़ती है, तो इसको हमको फाइंड करना पड़ता है, तब हमको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में नहीं मिलता है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हमको मिलता है ई स्टैंडर्ड सेल, लेकिन कभी-कभी हमको ई, ई सेल च-, क्या चाहिए, ई इलेक्ट्रोड चाहिए। तो ई इलेक्ट्रोड फाइंड करने का ये आपका तरीका है। तो आप इसको नोट कर लो, इस पर हम एक न्यूमेरिकल लगा रहे हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। हम थोड़ा सा साइड हो रहे हैं, आप इसको नोट कर लो।
अब हमें इस एक न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। एक प्रॉब्लम है, ध्यान से समझिए क्या है। Calculate the electrode potential of a copper wire. क्या? Calculate the electrode potential of a copper wire dipped in 0.1 molar copper sulphate solutions at 25 degree Celsius temperature. The standard electrode potential of copper is 0.34 volt. ध्यान से समझिए, ये कॉपर <coughs> इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पूछ रहा है, CONCENTRATION दिया है 0.1 एम और उसके साथ ही साथ दिया है temperature 25 degree Celsius. Standard electrode क्या पोटेंशियल दिया है कॉपर का 0.34 वोल्ट। देखो इसको सॉल्यूशन हम कैसे करते हैं, सॉल्यूशन इसका कैसे होगा, ध्यान से समझिए। सॉल्यूशन तो आपको पता है, अभी हमने आपको बताया कि क्या लिखेंगे। सबसे पहले इस इलेक्ट्रोड का रिएक्शन लिखेंगे। रिएक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड, क्या reaction of electrode, reaction of electrode, electrode का रिएक्शन लिखेंगे, क्या लिखेंगे, C U two plus plus two electron, C U two plus plus two electron, उसके बाद क्या हो जाएगा, सी you solid, क्या हो जाएगा, सी you solid. Simply ऐसे समझेंगे, इसका CONCENTRATION क्या रहेगा, 0.1 एम। अब इसके लिए हम इक्वेशन क्या लिखेंगे, E is equal to, E is equal to E standard, क्या, E standard minus zero point zero five nine one N लिखेंगे। एन की वैल्यू क्या होगी, देखो यहाँ पर एन की वैल्यू क्या आएगी, 2 आएगी। यहाँ पर हमें अभी एन लिख दे रहे हैं, लेकिन एन की वैल्यू क्या है, 2 है। और ई स्टैंडर्ड सेल, ध्यान से समझिए, एन की वैल्यू यहाँ पर 2 है और ई स्टैंडर्ड की वैल्यू क्या है, 0.34 वोल्ट, क्या है, 0.34 वोल्ट। और उसके बाद CONCENTRATION क्या, लॉग है, और यहाँ पर 1 अपान एम, यहाँ पर कॉपर प्लस रहेगा, सी यू क्या रहेगा, अभी हम इसको लिख दे रहे हैं एम एन प्लस। उसके बाद अब हम कॉपर के लिए लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, कॉपर के लिए लिखेंगे तो हम लिख देंगे यहाँ पर, जब कॉपर के लिए लिखेंगे तो यहाँ पर हम ई स्टैंडर्ड की जगह क्या लिखेंगे, E is equal to E standard की जगह लिखेंगे 0.34, क्या लिखेंगे, 0.34 minus zero point zero, zero point zero five nine one upon N की वैल्यू रहेगी 2, लॉग, लॉग के बाद यहाँ पर रहेगा one, one upon M N plus, यानी इसका CONCENTRATION रखना है। इसका CONCENTRATION क्या है, जीरो पॉइंट वन, क्या है, जीरो पॉइंट वन। अब इसको हम सॉल्व कर देंगे, ये हमारा हो जाएगा E is equal to zero point three four minus ये क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन, आ जाएगा आपका zero point zero two nine minus two nine, यहाँ पर आपका लॉग ये आपका है one upon zero point one. तो इसको हम क्या करेंगे, ऊपर हम कर देंगे टेन और नीचे हो जाएगा वन, क्या हो जाएगा वन। तो अब हमारा ये नीचे से ख़त्म हो जाएगा, आपका आ जाएगा लॉग टेन, और लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, क्या होती है, वन होती है। तो ये हमारा आ जाएगा E is equal to zero point three four minus zero point zero two nine multiply one. तो ई इज इक्वल टू आपका हो जाएगा zero point three four minus zero point zero two nine. तो अब इसको हम सब इसको एक बार ध्यान से समझिए। देखिए E is equal to zero point three four है, जीरो पॉइंट थ्री फोर यहाँ पर है zero point zero five nine one two log one upon zero point one. इसको हमने सॉल्व किया, आपको पता है, हमने बताया कि लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। हमने सारी वैल्यू को क्या कर दिया, यहाँ पर पुट कर दिया। अब हम इसको सब्ट्रैक्ट करके इसका हम बस केवल आंसर फाइंड करेंगे। तो ये क्या है, जीरो पॉइंट क्या है, यहाँ देखिए जीरो पॉइंट थ्री फोर क्या है, थ्री फोर, और यहाँ पर है जीरो पॉइंट जीरो क्या, जीरो टू नाइन, क्या जीरो टू नाइन है। इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा हमारा आंसर। अब हमको क्या करना है, केवल आंसर फाइंड करना है। क्या करना है, केवल आंसर फाइंड करना है। तो यहाँ पर देखिए जीरो हो जाएगा, यहाँ पर फोर है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर zero, zero point zero two nine. तो यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टेन में से वो नाइन जाएगा, वन बचेगा, यहाँ रहेगा थ्री, थ्री में से टू जाएगा, वन बचेगा, यहाँ थ्री रहेगा, तो zero point three one one क्या आएगा, zero point three one one volt. ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इस तरीके से अगर केवल एक ELECTRODE का दिया है तो उसको भी आप क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, दोस्तों में शेयर करो, कम से कम जल्द से जल्द आप इसको जो है एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लीजिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ हम अपने जो है टेलीग्राम लिंक पर डाउनलोड कर देंगे, वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। उसका लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, उसमें हम डिस्कस करेंगे एप्लीकेशन ऑफ NERNST EQUATIONS के बारे में। तो हमारा पार्ट टेन होगा। तो ये हमारा अगर पार्ट टेन वीडियो आता है तो उसके बाद हमारा electrochemistry पार्ट वन फिनिश हो जाता है। तो ये आपके छोटे छोटे वीडियो थे, इसके बाद हम थोड़े और बड़े वीडियो बनाएंगे, तो आप लोग देखते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, दोस्तों में शेयर करते रहिए, ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। आज के लिए इतना ही।